हाय एवरीवन, कैसे हो आप सभी लोग? I hope आप लोग अच्छे होंगे। मैं हूं Rahul Jaiswal एंड स्वागत करता हूं आप सभी का एक बार फिर हमारे यूट्यूब चैनल jrtutorials में। फ्रेंड्स, आज अगेन आपके सामने एक मोस्ट इंपॉर्टेंट मैथ्स का Lecture video लेकर आ गया हूं दोस्तों, जिसमें हम पढ़ने वाले हमारे सेवेंथ स्टैंडर्ड के लिए जो हमारा मैथ्स सब्जेक्ट का जो हमारा चैप्टर चल रहा था फ्रेंड्स, सेवेंथ का जो मैथ्स का चैप्टर नंबर 14 हमने शुरुआत किया था। आपको पता होगा दोस्तों कि जस्ट इसके पहले हर वीक में हम दो लेक्चर लेकर आते हैं आपके लिए मैथ्स का खास करके, ठीक है। तो चैप्टर नंबर 14 हमने स्टार्ट किया था जस्ट प्रीवियस वीक में, और उसमें हमने स्टार्ट किया था एल्जेब्रिक फॉर्मूलेज, जो कि expansion of Square के फॉर्मूले से इसमें आज हम इसका लेक्चर नंबर 2 लेकर आ गए। तो दोस्तों पहला जो लेक्चर था इसके फर्स्ट चैप्टर का, आई मीन टू से ये जो चैप्टर का पहला जो लेक्चर था उसमें हमने स्टडी किया था एक फॉर्मूला जिसका नाम था A plus B whole square, जिसका एक्सपांशन था A square plus two A B plus B square. फिर A minus B whole square का फॉर्मूला देखा था A square minus two A B plus B square, और उसी के हेल्प से हमने एक प्रैक्टिस सेट को भी सॉल्व किया था जिसका नाम था दोस्तों प्रैक्टिस सेट नंबर 50। वो हमने पूरा आपके लिए सॉल्व किया था। कुछ एग्जाम्पल्स आपके लिए जानबूझ के छोड़े थे ताकि आप लोग होमवर्क करके रखो। तो पूरा उम्मीद करता हूं कि आपने जरूर से उसको सॉल्व किया होगा। चलिए आज का एग्जाम्पल हम शुरुआत करते हैं। तो बेसिकली आज जो हमें टॉपिक पढ़ना है दोस्तों, एक दूसरा फॉर्मूला पढ़ना है, एंड वो फॉर्मूले का नाम है एक्सपांशन ऑफ, यहां पे मैं लिख के दिखा रहा हूं आपको, that is expansion of A plus B और ए माइनस बी, यानी कि ए प्लस बी और ए माइनस बी जब एक साथ आ जाएंगे तो क्या हम लोग एक्सपांड कर सकते हैं, यानी कि इसका फॉर्मूला क्या हो सकता है A plus B A minus B का, वो फॉर्मूला आपको बताएंगे किस तरह से आया, फॉर्मूला क्या होता है वो बताऊंगा। एंड साथ ही में इसी के हेल्प से एक प्रैक्टिस सेट भी है जिसका नाम है प्रैक्टिस सेट नंबर 51, वो आपके लिए मैं आज सॉल्व कराने वाला हूं। तो ध्यान से देखिएगा, वीडियो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो सबसे पहले आप देखोगे यहाँ पे कि A plus B A minus B है, तो इसको लिख लेते हैं हम लोग। तो A plus B and A minus B, इसको आप देखोगे तो सबसे पहले आपको क्या करना पड़ेगा, इसको मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, because we know that कि ए प्लस बी एक ब्रैकेट में नंबर है, ए माइनस बी एक ब्रैकेट में नंबर है, यानी कि अगर मैं ये दोनों ब्रैकेट को आपस में मल्टीप्लाई कर दूं, पॉसिबल है, यस। तो मैं क्या करूंगा, पहले ये जो ए दिख रहा है आपको ए, ये ए को लूंगा और ये दोनों ब्रैकेट से मल्टीप्लाई करूंगा, यानी a multiply by A minus B. मैंने क्या किया, ये ए को उठाया और ये दोनों ब्रैकेट से मल्टीप्लाई किया, क्योंकि दोनों मल्टीप्लाई कब होते हैं, जब ये वाला दोनों से मल्टीप्लाई होता है प्लस ये वाला दोनों से मल्टीप्लाई होता है। तो a multiply by A minus B कर दिया, बीच में plus B multiply by A minus B. अब सॉल्व कर लेते हैं ब्रैकेट को, ए मल्टीप्लाई बाय ए कितना हो जाएगा, ए स्क्वायर, बीच में माइनस है, A multiply by B is A B, ठीक है, plus B multiply by A is A B, ठीक है, that is ये हो जाएगा, और B multiply by minus B is nothing but minus B square, correct है, ये समझ में आ रहा है। तो आप देखोगे कि यहाँ माइनस ए बी जो है और ये प्लस ए बी जो है, तो माइनस समथिंग प्लस समथिंग, तो क्या हो जाता है, कैंसिल आउट हो जाता है, यानी minus A B plus A B cancel हो गए, तो क्या बच रहा है यहाँ पे, ए स्क्वायर बच रहा है और लास्ट में बच रहा है माइनस बी स्क्वायर बच रहा है। यानी कि अगर मैं बात करूं तो ए प्लस बी ब्रैकेट में और ए माइनस बी ब्रैकेट में अगर होता है तो उसका फॉर्मूला क्या बन जाता है, सीधा सीधा बन जाता है A square minus B square. कितना सिंपल सा फॉर्मूला है। तो जैसे हमने A plus B A minus B the whole square का फॉर्मूला देखा था, उसी प्रकार ये फॉर्मूला भी आपको बाय हार्ट कर लेना, याद कर लेना है कि whenever something कोई नंबर रहेगा उसको प्लस दूसरा नंबर रहेगा और वही नंबर माइनस दूसरा नंबर रहेगा, यानी एक बार प्लस एक बार माइनस रहेगा ना, a plus b a minus b. तो हम लोग को फॉर्मूला यूज करना है, जो पहला नंबर रहेगा ए उसका स्क्वायर कर दो, बीच में माइनस लिख दो, दूसरा नंबर का स्क्वायर कर दो, लिख दो, आपका आंसर आ जाएगा। क्लियर है? तो this is the formula for expansion of a plus b a minus b, that is a square minus b square. ये आपको याद रखना है, जिंदगी भर काम आने वाला ये चीज, जिंदगी में भूलना भी मत, इतना अच्छे से पढ़ाऊंगा, ठीक है। तो ये आपका समझ में आ गया होगा फॉर्मूला कैसे आया। आप चलते हैं सीधा सीधा प्रैक्टिस सेट 51 की तरफ एंड समझने की कोशिश करते हैं कि कुछ एग्जाम्पल्स हम लोग किस प्रकार इसको सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है। तो इसको मैं रफ कर लेता हूं फिलहाल में एंड चलते हैं सीधा सीधा हमारे प्रैक्टिस सेट की तरफ, जो कि आपको सॉल्व करने में भी काफी मजा आने वाला है। ओके, तो चलिए शुरुआत करते हैं। हेडिंग डाल देता हूं सबसे पहले, प्रैक्टिस सेट कौन सा है हमारा। देखो दोस्तों यहाँ पे एक और चीज बता दूं, हम लोग पहुंच चुके हैं यहाँ पे प्रैक्टिस सेट नंबर 51 पे, यानी कि और ज्यादा से ज्यादा 4 या 5 लेक्चर और होगा दोस्तों आप लोग के 7th maths में, फिर आपका पूरा का पूरा मैथ्स का सिलेबस कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है। तो उम्मीद करता हूं कि आप लोग को बहुत ही अच्छा लगा होगा ये सुन के कि आपका सिलेबस जो है कंप्लीट होने वाला है। तो प्रैक्टिस सेट नंबर क्या कितना है, 51, यहाँ पे हम लोग पहुंच चुके हैं। तो चलिए शुरुआत करते हैं। प्रैक्टिस सेट नंबर 51 में दो तरीके के क्वेश्चन दिए हुए हैं। सबसे पहले आपको क्या पूछा है यहाँ पे, use the formula to multiply the following. आपको फॉर्मूला यूज करना है, मल्टीप्लाई करके दिखाना है। सबसे पहला क्वेश्चन नंबर 1 का 1 यहाँ पे मैं आपके लिए सॉल्व कराऊंगा, जो कि आपको दिया हुआ है x plus y x minus y. बहुत सिंपल है, x plus y x minus y, इसको आपको एक्सपांड करना है, यानी कि फॉर्मूला यूज करके आपको सॉल्व करना है। तो सिंपल सी बात है, दिखने में कैसा दिख रहा है दोस्तों, आप देखोगे अगर ध्यान से, दिखने में ये दिख रहा है कि ये a होगा, ये b होगा, यानी a plus B, ये a होगा, ये b होगा, तो ये a minus B. तो a plus b a minus b वाला फॉर्मूला यूज कर लेंगे। फॉर्मूला मैं साइड में लिख के रखता हूं ताकि आप लोग को आसानी पड़े। तो a plus B और a माइनस बी का फॉर्मूला होता है a square minus b square. ये फॉर्मूला आपको याद रखना है और यही फॉर्मूले से हम लोग इसको सॉल्व करेंगे। तो a मेरे लिए क्या है, यहाँ पे x है, तो x a plus b a minus b का फॉर्मूला क्या है, a square minus b square. तो a क्या है, x, तो x का स्क्वायर बीच में माइनस, और b मेरे लिए क्या है, y, तो y का स्क्वायर। खत्म हो गया, खत्म हो गया। यहाँ पे यही आंसर है इसका। यानी कि आपने, आप ऐसा लिखना चाहते हो तो ऐसा भी लिख सकते हो एक्सपांशन के लिए, और थोड़ा बड़ा बनाना चाहते हो तो बना सकते हो। कैसे, कैसा आप लिख सकते हो, हियर हियर आप ऐसा लिखो a is equal to x, b is equal to y। तो by using the formula of this, ये फॉर्मूला आप लिख सकते हो, बट जरूरत नहीं है दोस्तों लिखने की। बाय यूजिंग दिस फॉर्मूला आप लिख सकते हो, क्या हो जाएगा, x square minus y square, खत्म हो गया, यही आपका आंसर है। तो आप सोच सकते हो दोस्तों, ऐसा टाइप का क्वेश्चन अगर आपको एग्जाम में पूछेगा तो आप कितना, 2 सेकंड लगेंगे आपको आंसर लिखने में, और 2 सेकंड में आपको एक मार्क्स जो है, अगर हो सकता है हाफ मार्क्स का पूछे या फिर एक मार्क्स का पूछे, लेकिन आप मार्क्स जरूर से निकाल सकते हो, इतनी मेरी गारंटी है, ठीक है। तो चलिए ऐसे ही टाइप के बहुत सारे एग्जाम्पल्स है, उसको भी फटाफट से सॉल्व कर लेंगे, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 1 का, ठीक है, ये हो गया पहला एग्जांपल। सेकंड एग्जांपल देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 1 का सेकंड एग्जांपल क्या दिया हुआ है यहाँ पे, जो कि ये three x minus five question है आपको, three x minus five bracket में थ्री एक्स प्लस फाइव। तो यहाँ पे भी अगेन आप देखोगे तो ये मेरा ए हो जाएगा, ये बी हो जाएगा, ये मेरा ए, ये बी, यानी a minus b a plus b. तो चाहे ए प्लस बी पहले लिखो चाहे ए माइनस बी, बात तो एक ही है ना दोस्तों, ये ए माइनस बी पहले है, ये ए प्लस बी है, तो बात एक ही है, तो फॉर्मूला यही रहने वाला है, a square minus b square. तो मेरे लिए क्या लिखूंगा मैं, here A is equal to three x, B is equal to five, ठीक है। फॉर्मूला क्या है मेरा, A square minus B square, यानी ए क्या है मेरे लिए थ्री एक्स है, तो थ्री एक्स का स्क्वायर माइनस बी स्क्वायर, तो बी मेरे लिए क्या है फाइव, तो फाइव का स्क्वायर। कर आप इसको सॉल्व कर सकते हो, जो चीज सॉल्व हो सकती है उसको सॉल्व कर लो। थ्री एक्स का स्क्वायर हम लोग निकाल सकते हैं, थ्री एक्स का स्क्वायर, थ्री का स्क्वायर होता है नाइन, ठीक है, एक्स का स्क्वायर होता है एक्स स्क्वायर, तो नाइन एक्स स्क्वायर, बीच में माइनस है, फाइव का स्क्वायर होता है ट्वेंटी फाइव, तो nine x square minus twenty five is your answer. कितना सिंपल है दोस्तों, करेक्ट है, समझ में आ रहा है। तो nine x square minus twenty five is your answer. बहुत सिंपल है, बहुत ही मजेदार है और आप लोग को उम्मीद करता हूं कि आप लोग इसको आसानी से सॉल्व कर पाओगे, इतनी गारंटी है, ठीक है। चलते हैं तीसरे क्वेश्चन। ऐसे ही अलग अलग प्रकार के क्वेश्चंस आपको पूछेंगे, आपको बिल्कुल घबराना नहीं है, ठीक है ना, बस आपको फॉर्मूला याद रखना है, समझना है पहले कौन से टाइप का क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर वन का थर्ड थर्ड क्वेश्चन। तीसरा क्वेश्चन अगर मैं बात करूं, यहाँ पे दिया हुआ है a plus six a minus six, a plus six a minus six, तो आप देखोगे इसको सॉल्व करना है अगेन, यहाँ पे ए ये हो गया, ये बी हो गया, ये ए हो गया, ये बी हो गया, तो आप लिख सकते हो here a is equal to a और बी इज इक्वल टू क्या है सिक्स है, तो क्या फॉर्मूला है a square minus b square, तो हमारा क्या हो जाएगा, ए क्या है मेरे लिए ए स्क्वायर माइनस ए मेरे लिए ए ही है इस बार, ठीक है ना, ए के जगह पे ए ही लिखा हुआ है तो ए ही लिखेंगे, तो ए स्क्वायर माइनस बी क्या है मेरे लिए सिक्स है, तो सिक्स का स्क्वायर, तो ए स्क्वायर का ए स्क्वायर ही रहेगा, माइनस सिक्स का स्क्वायर हो जाएगा थर्टी सिक्स, तो a square minus thirty six is your answer. Clear है? तो उम्मीद करता हूं कि ये चीज आपको समझ में आ रहेगा। चौथा चलते हैं, चौथा थोड़ा सा टफ लग रहा है आप लोग के लिए, टफ लग रहा है, लेकिन दोस्तों है बहुत ईजी। हम लोगों को क्या होता है ना, एक प्रॉब्लम होता है, हम जो स्टूडेंट जब रहते हैं ना, छोटे जब रहते हैं, तो हमें जिस टाइप के क्वेश्चन कराया जाता है वही हमें ईजी लगता है, लेकिन कुछ नया आ जाए तो यार हार्ड है। कुछ हार्ड नहीं होता है, बस फॉर्मूला तो लगा के देखो। क्वेश्चन इस प्रकार है, चौथा क्वेश्चन करा रहा हूं मैं, क्वेश्चन नंबर वन का फोर्थ क्वेश्चन, जो कि है x plus x upon five plus six, x by five plus six आपको दिया हुआ है, ये एक ब्रैकेट में है और दूसरा है x by five minus six. क्या प्रॉब्लम है यार इसमें, हार्ड क्यों लगेगा, क्या प्रॉब्लम है? सेम ऐसे ही इसको ए मान लो पूरे को, ये बी मान लो, ये ए मान लो, बी मान लो, तो यहां पे मेरा क्या हो जाएगा, here a is equal to a मेरे लिए क्या है यहाँ पे एक्स बाय फाइव है, एक्स अपॉन फाइव मेरे लिए ए है ना यहाँ पे, ठीक है ना, अच्छे से लिखते हैं इसको, एक्स अपॉन फाइव मेरे लिए क्या है ए है, ठीक है, बी मेरे लिए क्या है यहाँ पे सिक्स, खत्म, कुछ करना नहीं है, बस फॉर्मूला क्या है आपका a square minus b square है ना फॉर्मूला, डाल दो फॉर्मूले में, क्या है ए स्क्वायर यानी एक्स अपॉन फाइव, ये ए है, इसका स्क्वायर करना पड़ेगा, बीच में माइनस बी स्क्वायर करना पड़ेगा यानी सिक्स का स्क्वायर, ठीक है। सॉल्व कर लेते हैं इसको, एक्स अपॉन फाइव का स्क्वायर क्या हो जाएगा, एक्स का स्क्वायर एक्स स्क्वायर हो जाएगा, अपॉन फाइव का स्क्वायर ट्वेंटी फाइव हो जाएगा, बीच में माइनस है, डाल दिया माइनस, सिक्स का स्क्वायर हो जाएगा थर्टी सिक्स, खत्म। इसके आगे कुछ कर सकते हो क्या, नहीं कर सकते, तो x square minus thirty six is your answer. Clear है दोस्तों? तो इसी प्रकार ये होता है हमारा क्वेश्चन नंबर वन का, जितने भी चारों क्वेश्चंस थे ये खत्म, ठीक है। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर टू में, इस प्रैक्टिस सेट का अगला टाइप का एग्जांपल। ये हो गया क्वेश्चन नंबर वन। पूरी उम्मीद करता हूं कि चारों चारों एग्जांपल मैंने करा दिया है, जरूर से आप लोग कुछ एग्जाम्पल्स आपके सिलेबस में हो, बुक में हो, तो उसको प्रैक्टिस करो, बहुत सारी चीज आपको मिल जाती है ऑनलाइन वगैरह, तो आप चेक कर सकते हो, एग्जाम्पल्स निकालो। देखो मेथड पढ़ाना मेरा काम है, मेथड पढ़ाना, कंसेप्चुअल नॉलेज देना, आपके प्रैक्टिस सेट के क्वेश्चन सॉल्व कराना, ये मेरा काम है। लेकिन इसके अलावा भी आप प्रैक्टिस करो, ढूंढो क्वेश्चंस कहाँ कहाँ मिलते हैं, ऐसे टाइप के क्वेश्चंस और कहाँ मिल सकते हैं, वर्ड प्रॉब्लम में ढूंढो, बहुत सारी चीजें होती है वहां पे ढूंढो और उसको सॉल्व करो दोस्तों। एक बार आप सॉल्व करोगे ना तो मजा आएगा आपको। और जब आंसर राइट आता है ना यार, सॉल्व करने पे जो कॉन्फिडेंस, जो खुशी महसूस होती है ना, यस यार मैंने सॉल्व करके दिखा दिया, ये खुशी पहचानो, ये खुशी में ही दुनिया है दोस्तों। और ये चीज आप कर लोगे तो डेफिनेटली बहुत अलग लेवल का खुशी मिलता है। ठीक है, चलते क्वेश्चन नंबर टू की तरफ। ये थोड़ा सा अलग टाइप का क्वेश्चन है, लेकिन आपको चिंता करने की बात नहीं है। जैसे मैं हमेशा बोलता हूं, मैं हूं तो टेंशन बिल्कुल नहीं लेने का। ठीक है, तो चलो ये टाइप के क्वेश्चंस भी करा दूंगा। क्वेश्चन नंबर टू की अगर मैं बात करूं, ये थोड़े से अलग टाइप के क्वेश्चन है, बट डोंट वरी, जैसे मैं हमेशा बोलता हूं। क्वेश्चन नंबर टू क्या है पता है? बोला है use the formula to find the values. आपको क्या करना है, यहाँ पे वैल्यू फाइंड करना है, यानी कि इस बार आपका आंसर प्रॉपर निकलेगा, कुछ वैल्यू निकलेगा, तो फाइंड द वैल्यू आपको निकालना है। अगेन वही फॉर्मूला यूज करके ऐसा बोल के रखा हुआ है। ठीक है, तो पहला जो क्वेश्चन है आपको वो दिया हुआ है 502 मल्टीप्लाई बाय 502 मल्टीप्लाई बाय 498। अरे बाप रे, क्या दे दिया यार इतना बड़ा। आप यही सोच रहे होगे, कुछ टेंशन लेने वाली बात नहीं है। नॉर्मल तौर पे इसको अगर आंसर निकालना होता तो हम क्या करते हैं, डायरेक्ट 502 को 498 से मल्टीप्लाई करते हैं, इतना लंबा चौड़ा मल्टीप्लिकेशन करके आंसर निकाल देते और राइट भी आ जाता। लेकिन हमें क्लियरली बोला हुआ है कि आपको फॉर्मूला यूज करना है। तो फॉर्मूला कैसे यूज करोगे, आपको याद होगा दोस्तों, इसके पहले बहुत सारे ऐसे चैप्टर्स पढ़े जिसमें हमने फॉर्मूला बनाया हुआ है। फॉर्मूला कैसे बनाते हैं दोस्तों, 502 को मैं कैसे लिख सकता हूं, 500 प्लस टू। 500 को मैं कैसे लिख सकता हूं, 500 प्लस टू, मल्टीप्लाई है बीच में, लिख दो मल्टीप्लाई, फिर ये ब्रैकेट बना दो। 498 को कैसे लिख सकता हूं मैं, 500 माइनस टू। करेक्ट है, समझ में आ रहा है? बहुत इजी लगेगा अभी, ठीक है, बहुत इजी लगेगा। देखो क्यों किया, क्योंकि देखो ऐसे टाइप के क्वेश्चन जब फॉर्मूला मेथड से हम लोग को सॉल्व करना होता है, जो भी फॉर्मूला दिया होता है, तो ऑब्वियसली हम लोग को समझ में आएगा कि अभी जो फॉर्मूला चल रहा है वो a plus B A minus B वाला चल रहा है, यानी कि कुछ चीज प्लस होगा तो कुछ चीज माइनस भी होगा। तो अगर ये 502 है तो 500 को 2 से प्लस करूंगा तो 502 बनेगा, वैसे 500 को 2 से माइनस करूंगा तो 498 बनेगा। यानी कि देखो a plus B A minus B बन रहा है ना, ये ए मान लो, ये बी मान लो, ये ए मान लो, बी मान लो, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, here here a will be 500 और b is equal to two. Correct है, समझ में आ रहा है दोस्तों क्या बता रहा हूं यहाँ पे? बहुत इजी हो गया ना। अब इसको सॉल्व कर लो, देखो आपको बहुत मजा आएगा। सॉल्व कैसे करना है, अगेन फॉर्मूला क्या है, a square minus b square, we know the formula, ठीक है ना। फॉर्मूला ऐसा लिख देने का चाहिए तो, जैसे मैं हर बार लिखता हूं, ये फॉर्मूला बोल के लिख देने का। फॉर्मूला क्या होता है, a plus b a minus b is equal to a square minus b square, ऐसा लिख दोगे फॉर्मूला तो अच्छी बात हो जाएगी। जितने मैंने इसके पहले भी एग्जांपल्स करा है उसमें मैंने नहीं लिखा था, लेकिन आप लोग लिख लेना, ठीक है। तो इससे क्या होता है, इंप्रेशन क्रिएट होता है। तो ये आप लिख दो, ये फॉर्मूला लिख दो। A square minus b square करना है तो ए मेरे लिए क्या है 500, तो 500 का स्क्वायर करना है, माइनस बी क्या है मेरे लिए 2, तो 2 का स्क्वायर करना है, करेक्ट है। अब a square minus b square हो गया, अब इसको एक्सपांड कर दो तो 500 का स्क्वायर कितना होता है, यहाँ पे लिखता हूँ 500 का स्क्वायर होता है 25 और ये दो जीरो पहले लिख दो एंड इसका स्क्वायर है मतलब वापस से दो जीरो आएगा, ठीक है ना। देखो मैं आपको ट्रिक बताता हूँ, कोई भी चीज का स्क्वायर जब ऐसा 100, 200, 300, 100 के मल्टीपल्स में होता है ना, hundred, five hundred, one thousand, two thousand, जो भी दिया होता है ना ऐसे जीरो वाले, तो पहले जो नंबर रहेगा ना, यहाँ पे फाइव है तो उसका स्क्वायर लिख दो, फाइव का स्क्वायर होता है ट्वेंटी फाइव लिख दिया, फिर यहाँ पे दो जीरो है तो दो दो जीरो लिख दिया, फिर स्क्वायर है तो वापस से दो बार लिख दो जीरो, तो आ गया ये आ, कितना है टू लाख फिफ्टी थाउजेंड, इसका आंसर आ गया फाइव हंड्रेड स्क्वायर का। माइनस फोर, टू का स्क्वायर कितना होता है फोर होता है, तो दो लाख पचास हजार में से चार माइनस कर दो तो आपका आंसर आ जाएगा कितना हो जाएगा दो lakh forty nine thousand nine hundred and कितना हो जाएगा two lakh forty nine thousand nine hundred and ninety six, correct है, ये आपका आंसर आ गया। करके देख लेना, यही आएगा आंसर। चार कम हो गया ना खाली, तो 96 और ये two lakh forty nine thousand nine hundred ninety six, तो दिस इज योर आंसर. आपने वैल्यू निकाल दिया ना, आपको क्या पूछा था क्वेश्चन में, फाइंड द वैल्यू, तो आपने निकाल लिया वैल्यू। बहुत सिंपल है इसको सॉल्व करना, ठीक है। तो बस आपने फॉर्मूला यूज किया। पहले आप क्या करते थे, ये दोनों को डायरेक्ट मल्टीप्लाई करते थे, वो नहीं चलेगा। यहाँ पे आपको पूछा हुआ है कि फॉर्मूले से सॉल्व करना है, तो इस प्रकार सॉल्व करना है। तो चलो एक और एग्जाम्पल इसमें देखा जाए तो अगेन चार टाइप के एग्जाम्पल है। क्वेश्चन नंबर टू में ना फोर एग्जाम्पल्स है, लेकिन आपको मैं दो ही कराऊंगा, एक मैं करा दिया, एक और मैं कराने वाला हूँ, बाकी के दो एग्जाम्पल मैं चाहता हूँ कि मैं आपको होमवर्क दूं ताकि आप लोग भी प्रैक्टिस करो, ठीक है ना। तो यहाँ पे एक और एग्जाम्पल मैं करा देता हूँ, फिर आ, हम लोग स्टॉप करेंगे आज का लेक्चर। तो ये हो गया पहला एग्जाम्पल क्वेश्चन नंबर टू का। तो चलते हैं एक और एग्जाम्पल आपको मैं करा देता हूँ, ठीक है। तो ध्यान से देखिएगा ये एग्जाम्पल भी, उम्मीद करता हूँ कि पहला एग्जाम्पल आपको समझ गया होगा, वैसे सेकंड एग्जाम्पल भी समझ लो तो एकदम टोटली समझ में आ जाएगा। ओके, क्या क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर टू का सेकंड एग्जाम्पल। सेकंड एग्जाम्पल का क्वेश्चन ये दिया हुआ है 97 मल्टीप्लाई बाय 103। देख के ही समझ में आ जाएगा दोस्तों, 97 को 103 से जब मल्टीप्लाई करना है, देख के ही समझ में आ गया कि फॉर्मूला कैसे बनेगा। 97 को हम लोग कैसे लिख सकते हैं, 100 माइनस थ्री लिख सकते हैं 97 को, और इसको हम लोग 103 को कैसे लिख सकते हैं, 100 प्लस तीन, बन गया ना। ये हो गया मेरा, देखो हमें ध्यान से, ये हो गया मेरा ए, ये हो गया मेरा बी, ये हो गया मेरा ए, ये हो गया मेरा बी, करेक्ट है। अगेन हियर क्या लिखोगे आप, here A is equal to क्या है 100 और बी इज इक्वल टू क्या है 3, बन गया ए और B. Formula we know that, we know the formula. क्या होता है फॉर्मूला, फॉर्मूला क्या होता है अभी अभी हम लोग ने देखा A plus B A minus B वाला। तो अगर कोई भी चीज ए माइनस बी रहे और ए प्लस बी रहे, एक ही बात है दोस्तों, ए प्लस बी पहले रहेगा ए माइनस बी बाद में रहेगा, तो भी एक ही बात है, मैं बताता हूं आपको हमेशा। इसका फॉर्मूला होता है A square minus B square, ठीक है, ये फॉर्मूला होता है। तो A square minus B square करना है, ए मेरे लिए क्या है हंड्रेड है, तो हंड्रेड का स्क्वायर माइनस बी क्या है मेरे लिए थ्री है, तो थ्री का स्क्वायर, ठीक है। अब इसको सॉल्व कर लेते हैं। चलो हंड्रेड का स्क्वायर कितना हो जाता है, हंड्रेड का स्क्वायर देखो पहले जीरो वाला आ गया ना, तो वन का स्क्वायर वन होता है, फिर ये दो जीरो लिख दो, ठीक है, फिर ये स्क्वायर है इसके लिए दो जीरो और आ जाएगा, हो गया ये टेन थाउजेंड, मतलब हंड्रेड का स्क्वायर टेन थाउजेंड। बहुत ईजी होता है कैलकुलेट करना, ये शॉर्टकट ट्रिक है याद रखना। और थ्री का स्क्वायर होता है नाइन, तो टेन थाउजेंड में से नाइन चला गया तो कितना बचेगा, दस हजार में से नौ चला गया, यानी कि nine thousand nine hundred and ninety one. बहुत सिंपल है आंसर इसका, ठीक है ना। दस हजार में से नाइन माइनस कर दो, nine thousand nine hundred ninety one is your final answer. Clear है? तो उम्मीद करता हूं दोस्तों आपको ये क्वेश्चन भी समझ में आ गया होगा। बहुत सिंपल है यार, बहुत सिंपल, मतलब यार इससे सिंपल कुछ हो सकता है? मैं आपको पूछ रहा हूँ, इससे सिंपल कुछ हो सकता है? नहीं हो सकता बिल्कुल। तो आप लोग बस अपना पेन, बुक, पेपर जो भी आपके पास है उठाइए, अपना बुक उठाइए और चालू कर दीजिए प्रैक्टिस करना, सो दैट आपको भी कॉन्फिडेंस आ जाए, ठीक है। तो बचे हुए दो एग्जाम्पल मैं आपको होमवर्क दे रहा हूं और इसी के साथ हमारा आज का लेक्चर को स्टॉप करता हूं दोस्तों। उम्मीद करता हूं कि हमारा आज का लेक्चर के जितने भी एग्जाम्पल्स हमने आज समझाएं आपको ये क्लियर हो गया होगा। ठीक है दोस्तों, तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आया दोस्तों, यूजफुल लगा है फ्रेंड्स, तो प्लीज वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा अपने सारे फ्रेंड्स लोगों को फटाफट से शेयर कर दो। एंड अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट से हमारे इस चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना, साथ में बेल आइकन को हिट कर देना ताकि जब भी हम लोग वीडियोस डालेंगे आप लोग को नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। ठीक है फ्रेंड्स, तो मिलते हैं हमारे अगले वीडियो में। ये वीडियो देखने के लिए thank you.